करीब पाँच करोड़ परिवारों का मुफ्त इलाज हो चुका है। इसके लिए भी सत्तर हजार करोड़ रुपए सरकार ने आपके आयुष्मान कार्ड के लिए खर्च किए हैं। किसानों को सस्ता यूरिया मिले। दुनिया में यूरिया की थैली तीन हजार में बिकती है, मोदी तीन सौ से भी कम में देता है और इसलिए खजाने से आठ लाख करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने खर्च किया है ताकि मेरे किसानों पर बोझ न पड़े। पीएम किसान सम्मान निधि के तहत भी ढाई लाख करोड़ रुपए सीधा किसानों के बैंक खाते में जमा किया जा चुके हैं। गरीब परिवारों को पक्का घर देने के लिए भी हमारी सरकार ने चार लाख करोड़ रुपए खर्च किए हैं ताकि गरीब को पक्का घर मिले। आज भी आपने देखा, अभी इंदौर में गरीब परिवारों को आधुनिक तकनीक से बने हुए मल्टी स्टोरीड एक हजार पक्के घर देने का काम अब भी किया मैंने। मेरे परिवारजनों, ये पूरा पैसा जोड़ेंगे तो आंकड़ा कितना होगा, कितने जीरो लगाने पड़ेंगे, आपको अंदाज आता है? ये कांग्रेस वाले इसका हिसाब भी नहीं कर सकते। और आप सुनिए, 2014 से पहले ये जो जीरो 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 है ना, वो सिर्फ घोटालों का पैसा जोड़ने में लग जाता था। अब आप सोचिए, कांग्रेस के एक प्रधानमंत्री कहते थे कि दिल्ली से एक रुपया भेजते हैं तो पंद्रह पैसा पहुँचता है, पचासी पैसा कोई पंजा घीस लेता था। एक रुपया भेजते थे, पंद्रह पैसा पहुँचता था। मैंने जितने रुपये अभी गिनाए, अगर ये रुपये कांग्रेस के जमाने में गए होते तो कितनी बड़ी चोरी हुई होती, आप अंदाज लगाइए। आज गरीबों के लिए इतना पैसा भाजपा सरकार दे रही है। मेरे परिवारजनों, मेरे मध्य प्रदेश के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण समय है। मैं आज मां नर्मदा के तट से खड़ा रह करके कह रहा हूँ, पूरे मध्य प्रदेश को कह रहा हूँ, पूरे मध्य प्रदेश के नौजवानों को कह रहा हूँ, मां नर्मदा को याद कह करके कह रहा हूँ, क्योंकि मैं भी मां नर्मदा की गोद से आया हूँ और आज मां नर्मदा के किनारे पर खड़ा होकर के कह रहा हूँ, मेरे नौजवानों, मेरे शब्द लिखो, मध्य प्रदेश आज एक ऐसे मुहाने पर है जहाँ विकास में कोई भी रुकावट, उसके विकास की गति में कोई भी गिरावट 20-25 साल के बाद भी लौटेगी नहीं, सब कुछ तबाह हो जाएगा। और इसलिए विकास की गति को रुकने नहीं देना है, अटकने नहीं देना है। ये 25 साल आपके बहुत महत्वपूर्ण है। एमपी के 25 साल से कम उम्र के साथियों ने तो नया और प्रगति करता हुआ मध्य प्रदेश ही देखा है। अब ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि आने वाले 25 सालों में जब उनके बच्चे युवा होंगे, तब उनके सामने विकसित मध्य प्रदेश हो, समृद्ध मध्य प्रदेश हो, आन बान शान वाला मध्य प्रदेश हो। इसके लिए आज ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। इसके लिए आज सही फैसले की ज़रूरत है। बीते वर्षों में भाजपा सरकार ने एमपी को कृषि निर्यात में टॉप पर पहुँचाया है। अब ये भी ज़रूरी है कि औद्योगिक विकास में भी हमारा एमपी नंबर वन बनना चाहिए। बीते वर्षों में भारत का रक्षा उत्पादन और रक्षा निर्यात कई गुना बढ़ा है। इसमें जबलपुर का भी बहुत बड़ा योगदान है। मध्य प्रदेश में डिफेंस से जुड़ा सामान बनाने वाली चार फैक्ट्रियाँ तो ये हमारे जबलपुर में ही है। आज केंद्र सरकार अपनी सेना को मेड इन इंडिया हथियार दे रही है। दुनिया में भारत के रक्षा सामान की डिमांड बढ़ रही है। इससे मध्य प्रदेश को भी बहुत लाभ होने वाला है। यहाँ रोज़गार के हज़ारों नए मौके बनने वाले हैं। मेरे परिवारजनों, आज भारत का आत्मविश्वास नई बुलंदी पर है। खेल के मैदान से लेकर खेत खलिहान तक भारत का परचम लहरा रहा है। अभी देखा होगा आपने, इस समय एशियाई खेल चल रहे हैं, उसमें हम भारत का शानदार प्रदर्शन देख रहे हैं। आज भारत के हर युवा को लगता है कि ये समय भारत के युवा का समय है, ये कालखंड भारत के युवा का कालखंड है। युवाओं को जब ऐसे अवसर मिलते हैं तब विकसित भारत के निर्माण का जज्बा भी बुलंद होता है।
तभी भारत जी ट्वेंटी जैसे भव्य विश्व आयोजन इतने गौरव के साथ कर, करा पाता है। तभी भारत का चंद्रयान वहाँ पहुँचता है जहाँ कोई देश नहीं पहुँच पाया। तभी लोकल के लिए वोकल होने का मंत्र दूर सुदूर तक गूंजने लगता है। आप सोच सकते हैं, एक तरफ ये देश चंद्रयान पहुँचता है तो दूसरी तरफ 2 अक्टूबर को गांधी जयंती पर दिल्ली के एक स्टोर पर, आप याद कीजिए, 2 अक्टूबर को एक दिन में दिल्ली का जो एक खादी भंडार था, डेढ़ करोड़ रुपए से भी ज्यादा खादी बिकी एक स्टोर में। ये ताकत है देश की। स्वदेशी की ये भावना, देश को आगे बढ़ने की ये भावना आज चारों तरफ बढ़ती जा रही है और इसमें बागडोर संभाली है मेरे देश के नौजवानों ने, मेरे देश की बेटे बेटियों ने। तभी भारत के युवा स्टार्टअप की दुनिया में कमाल कर रहे हैं। तभी भारत स्वच्छ होने का इतना बड़ा संकल्प लेता है। अभी 1 अक्टूबर को ही देश ने जो स्वच्छता अभियान चलाया, उसमें 9 लाख से ज्यादा जगहों पर सफाई कार्यक्रम हुए, 9 लाख जगह पर। उस सफाई अभियान में हिस्से लाने के ले, लेने वाली संख्या 9 करोड़ से ज्यादा देशवासी घरों से निकले और झाड़ू लेकर के देश में सफाई का काम किया, सड़कों की, पार्कों की सफाई की। मध्य प्रदेश के लोगों ने, मध्य प्रदेश के युवाओं ने तो और भी कमाल कर दिया है। स्वच्छता के मामले में मध्य प्रदेश को अव्वल नंबर मिले हैं। देश में नंबर 1 रहता है मध्य प्रदेश। इसी जज्बे को हमें आगे ले जाना है और आने वाले 5 सालों में ज्यादा से ज्यादा मामलों में हमें एमपी को नंबर 1 पर रखना है, नंबर 1 पर रखना है। मेरे परिवारजनों, जब किसी राजनीतिक दल पर सिर्फ और सिर्फ अपना स्वार्थ हावी हो जाता है तो उसकी स्थिति का हम अंदाज लगा सकते हैं। आज एक तरफ भारत की उपलब्धियों की चर्चा पूरी दुनिया कर रही है, लेकिन यही वही राजनीतिक दल जिनका सब लूट गया है, सिवाय कुर्सी उनको कुछ दिखता नहीं है। ये अब इस हद तक गए, इस हद तक गए हैं कि भाजपा को गाली देते देते भारत को ही गाली देना शुरू कर दिया है। आज डिजिटल इंडिया अभियान की पूरी दुनिया प्रशंसा कर रही है, लेकिन आप याद करिए कैसे ये लोग आए दिन डिजिटल इंडिया के लिए हमारा मजाक उड़ाते हैं। भारत ने कोरोना में दुनिया की सबसे प्रभावी वैक्सीन बनाई, इन लोगों ने अपनी वैक्सीन पर भी सवाल उठाए। और मुझे तो अभी मैं मुझे कोई बता रहा था, एक नई फिल्म आई है, वैक्सीन पर बनी हुई फिल्म, वैक्सीन वॉर, और दुनिया के लोगों की आंखें खुल जाए ऐसी फिल्म हमारे देश में बनी है, जो हमारे देश के वैज्ञानिकों ने कैसा कमाल कर दिया, देश के करोड़ों लोगों की जिंदगी कैसे बचाई, इस पर वैक्सीन वॉर फिल्म बनी है। भारत भाइयों बहनों, भारत की सेना जो बात करती है, भारत की सेना जो पराक्रम करती है, तो वो लोग उस पर भी सवाल उठाते हैं। इन्हें देश के दुश्मनों की बात, आतंक के आकाओं की बात उनको सही लगती है, मेरे देश के सेना के जवानों की बात सही नहीं लगती है। आपने भी देखा है, आजादी के 75 वर्ष पूरे होने पर पूरे देश ने अमृत महोत्सव मनाया। ये भाजपा का कार्यक्रम था तो था नहीं, ये देश का कार्यक्रम था। आजादी हिंदुस्तान के हर नागरिक का उत्सव था, लेकिन ये लोग आजादी के अमृत काल का भी मजाक उड़ाते हैं। हम आने वाली पीढ़ियों के लिए देश के कोने-कोने में अमृत सरोवर बना रहे हैं, पानी संग्रह का बड़ा अभियान चला रहे हैं, लेकिन इस काम में भी इन लोगों को दिक्कत हो रही है। मेरे परिवारजनों, जिस दल ने आजादी के इतने सालों तक देश में सरकार चलाई, उसने आदिवासी समाज को भी सम्मान नहीं दिया। आजादी से लेकर सांस्कृतिक विरासत की समृद्धि तक हमारे आदिवासी समाज की भूमिका बहुत बड़ी रही है। गोंड समाज दुनिया के सबसे बड़े जनजातीय समाज में से एक है। ऐसे में मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं, लंबे समय तक जो सत्ता में रहे, उन्होंने आदिवासी समाज के योगदान को राष्ट्रीय पहचान क्यों नहीं दी? इसके लिए देश को भाजपा का ही इंतजार क्यों करना पड़ा?
हमारे जो युवा आदिवासी जब वो पैदा भी नहीं हुए थे, उन्हें जरूर जानना चाहिए, उनके पैदा होने से भी पहले अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने जनजातीय समाज के लिए अलग मंत्रालय बनाया, अलग बजट दिया। बीते नौ वर्षों में इस बजट को कई गुना बढ़ाने का काम ये मोदी की सरकार ने किया। देश को पहली देश को पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति देने का सौभाग्य भी भाजपा को मिला। भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस को जनजातीय गौरव दिवस भी भाजपा सरकार ने घोषित किया। देश के आधुनिकतम रेलवे स्टेशन में से एक स्टेशन का नाम रानी कमलापति के नाम पर किया गया। पाताल पानी स्टेशन अब जननायक टंटिया भील के नाम से जाना जाता है। और आज यहां गोंड समाज की प्रेरणा रानी दुर्गावती जी के नाम पर इतने भव्य आधुनिक स्मारक का निर्माण हो रहा है। इस संग्रहालय में गोंड संस्कृति, गोंड इतिहास और कला का प्रदर्शन भी होगा। हमारा प्रयास यही है कि आने वाली पीढ़ियां समृद्ध गोंड परंपरा को जान सके। मैं जब दुनिया के नेताओं से मिलता हूं तो उन्हें गोंड पेंटिंग भी उपहार में देता हूं। जब वे इस शानदार गोंड कला की प्रशंसा करते हैं तो मेरा माथा भी गर्व से ऊंचा हो जाता है। साथियों, आजादी के बाद दशकों तक जिस दल देश में सरकार में बैठा रहा, उसने सिर्फ एक ही काम किया, एक ही परिवार की चरण वंदना। एक परिवार की चरण वंदना करने के सिवाय उनको देश की परवाह नहीं थी। देश को आजादी सिर्फ एक परिवार ने नहीं दिलाई थी। देश का विकास भी सिर्फ एक परिवार ने नहीं किया है। ये हमारी सरकार है जिसने सभी का मान रखा, सम्मान रखा, आदर किया, सभी का ध्यान रखा। ये भाजपा सरकार है जिसने महू सहित दुनिया भर में डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर से जुड़े स्थानों को पंचतीर्थ बनाया है। मुझे कुछ सप्ताह पहले सागर में संत रविदास जी की स्मारक स्थली के भूमि पूजन का भी अवसर मिला है। ये सामाजिक समरसता और विरासत के प्रति भाजपा सरकार की प्रतिबद्धता को दिखाता है। साथियों, परिवारवाद और भ्रष्टाचार को पालने पोसने वाले दलों ने आदिवासी समाज के संसाधनों को लूटा है।
2014 से पहले सिर्फ 8-10 वन उपजों पर ही एमएसपी दिया जाता था। बाकी वन उपजों को औने पौने दाम पर कुछ लोग खरीदते थे और आदिवासियों को कुछ नहीं मिलता था। हमने इसको बदला और आज करीब 90 वन उपजों को एमएसपी के दायरे में लाया जा चुका है। साथियों, अतीत में हमारे आदिवासी किसानों, हमारे छोटे किसानों की उपज कोदो कुटकी जैसे मोटे अनाज को भी ज्यादा महत्व नहीं दिया गया। आपने देखा है कि दिल्ली में जी ट्वेंटी के लिए दुनिया भर के बड़े बड़े नेता आए थे, एक से बढ़कर एक बड़े नेता आए थे। उनको भी हमने आपके कोदो कुटकी से बने पकवान खिलाए थे। भाजपा सरकार आपके कोदो कुटकी को भी श्री अन्न के रूप में देश विदेश के बाजारों तक पहुंचाना चाहती है। हमारी कोशिश यही है कि आदिवासी किसानों को, छोटे किसानों को अधिक से अधिक लाभ हो। मेरे परिवारजनों, भाजपा की डबल इंजन सरकार की प्राथमिकता वंचितों को वरीयता है। पाइप से पीने का साफ पानी मिले, एक गरीब के स्वास्थ्य और महिलाओं की सुविधा के लिए बहुत जरूरी है। आज भी यहां करीब 1600 गांवों तक पानी पहुंचाने का इंतजाम हुआ है। महिलाओं का स्वास्थ्य हमेशा देश की प्राथमिकता होनी चाहिए थी, लेकिन इसे भी पहले लगातार नजरअंदाज कर दिया गया। नारी शक्ति वंदन अधिनियम के माध्यम से लोकसभा विधानसभा में महिलाओं को उनका हक देने का काम भी अब भाजपा ने किया है। साथियों, गांव के सामाजिक आर्थिक जीवन में हमारे विश्वकर्मा साथियों का बहुत बड़ा योगदान रहता है। इनको सशक्त करना प्राथमिकता होनी चाहिए थी, लेकिन तेरह हजार करोड़ रुपए की पीएम विश्वकर्मा योजना भाजपा सरकार बनने के बाद हमें उसको लाना पड़ा। मेरे परिवारजनों, भाजपा सरकार गरीबों की सरकार है। अपने भ्रष्टाचार और अपने परिवारवाद को आगे बढ़ाने के लिए कुछ लोग भांति भांति के प्रपंच कर रहे हैं, लेकिन मोदी की गारंटी है कि एमपी विकास में टॉप पर आएगा। मुझे विश्वास है कि मोदी के भाजपा सरकार के इस संकल्प को महाकौशल मजबूत करेगा, मध्य प्रदेश मजबूत करेगा। एक बार पुनः वीरांगना रानी दुर्गावती जी को श्रद्धापूर्वक नमन करता हूं और आप इतनी बड़ी संख्या में हमें आशीर्वाद देने के लिए आए हैं, मैं हृदय से आपका आभार व्यक्त करता हूं। मेरे साथ मैं कहूंगा रानी दुर्गावती, आप कहिए अमर रहे, अमर रहे रानी दुर्गावती, अरे आवाज पूरे मध्य प्रदेश में गूंजनी चाहिए। रानी दुर्गावती, रानी दुर्गावती, रानी दुर्गावती। भारत।